मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकी में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है सोमवार का, तारीख है 8 जनवरी 2024, पौष कृष्ण द्वादशी पर चंद्रमा वृश्चिक राशि और अनुराधा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा 8, शुभ रंग रहेगा काला, शुभ दिशा रहेगी पश्चिम, राहु काल रहेगा सुबह 7:30 बजे से लेके 9 बजे तक का सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा। सुबह 7:15 बजे से लेकर रात को दस बजकर तीन मिनट तक दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। दोपहर को बारह बजकर छह मिनट से लेकर के दोपहर को दो बजकर तिरपन मिनट तक। विशेष क्या है, भगवान श्री कृष्ण चंद्र का पूजन है। देखिए द्वादशी तिथि है और अनुराधा नक्षत्र में, ऐसे में भगवान श्री कृष्ण चंद्र के पूजन का विधान है और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी भगवान कृष्ण चंद्र से जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको आपकी सभी इच्छाओं की पूर्ति कैसे होगी, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखिएगा। शुरुआत करते हैं राशिफल की पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, कारोबार में विस्तार होगा, दफ्तर में सहकर्मियों से कुछ परेशान रहेंगे, संतान की ज़रूरतें पूरी करेंगे, कुमारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे, व्यापारिक यात्राएं सफल रहेंगी। उपाय ये करेंगे, पूजा घर में सफेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। कार्यशैली में बदलाव लाएंगे, भाई बहन से विवाद के योग हैं, छात्रों का मन जो पढ़ाई में रुचि रहेगी छात्रों की, घर के रखरखाव पर धन का खर्चा भी होगा, माता के सेहत पर ध्यान देंगे। उपाय ये करेंगे, चंदन की धूप जलाएं, शुभ अंक 5 रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। तीसरी राशि मिथुन यानी जमुना की बात करेंगे। अकस्मात लाभ होगा, सरकारी कर्मचारियों को खुशखबरी मिलेगी, सुख सुविधाओं पर खर्चा करेंगे, गलत संगति से बचें, मित्रों के साथ में आनंददायक पल बिताएंगे। उपाय ये करेंगे, घर के वायव्य कोण में दीपक करें, शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। लंबे समय से चल रहे विवाद खत्म होंगे, हर काम बहुत सोच समझ करके करें, सिरदर्द से परेशान रहेंगे, दाम्पत्य सुखी रहेगा, परिजनों का साथ आप समय बिता पाएंगे। उपाय ये करें कि कागज पर सोम लिखकर जेब में रखें, शुभ अंक 1 रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, कारोबारी लाभ होगा, नौकरी में पदोन्नति की संभावना है, सहकर्मियों से सहयोग से आपको सारे काम जो हैं वो पूरे होंगे, मांगलिक कार्यों की आप योजना भी बनाएंगे। उपाय ये करेंगे, पक्षियों के लिए चावल रखें, शुभ अंक 9 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। कानूनी मामलों कुछ विलंब से निपटेंगे, संपत्ति में निवेश करेंगे, कारोबारी सफलता से आत्मबल बढ़ेगा, वाहन सुख में वृद्धि होगी, भाई बहन से विवाद के योग हैं। उपाय ये करें कि सिक्के पर चंदन लगाकर पर्स में रखें, शुभ अंक 4 रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। सहकर्मियों से सहयोग, सह, सहकर्मियों का सहयोग रहेगा, नौकरी में स्थान परिवर्तन के योग हैं, नए व्यापार की योजना बनाएंगे, बेरोजगारों को रोजगार के मौके मिलेंगे। सेहत पर थोड़ा सा ध्यान दें। उपाय ये करेंगे, तुलसी पर सफेद फूल चढ़ाएं, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। कोई बड़ा निर्णय लेंगे, दिनचर्या में बदलाव लेकर से आप खुश रहेंगे, नेतागण व्यस्त रहेंगे, कार्यस्थल पर कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, छात्रों को सफलता मिलेगी। उपाय ये करेंगे, धर्मस्थल में दूध चढ़ाएं, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे। जीवन साथी के सेहत की चिंता रहेगी, ज़रूरी कामकाज में कुछ रुकावटें आएंगी, संपत्ति के विवाद सुलझेंगे, परिजनों के साथ में समय बिता पाएंगे, कारोबारी यात्रा लाभदायक रहेगी। उपाय ये करें कि किसी कन्या को बताशे दान करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। दफ्तर में सहकर्मी सहयोग देंगे, अचानक धन लाभ के योग हैं, व्यवसाय में तरक्की मिलेगी, आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा, पुराने रोग से उभरने के योग भी हैं। उपाय ये करेंगे, सफ़ेद रंग का रुमाल जेब में रखें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। लोग आकर्षित होंगे, उच्च अधिकारियों से संबंध सुधरेंगे, छात्रों का समय मौज मस्ती में बीतेगा, प्रेम संबंधों में सुधार आएगा, सामाजिक सम्मान में वृद्धि होगी। उपाय ये करें कि साबुदाना जल प्रवाह करें, शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे। इच्छित सफलता ना मिलने से उदास रहेंगे, दफ्तर के कामकाज अधूरे रह सकते हैं, करीबियों से धोखा मिलने के योग हैं, नए काम शुरू करने से कुछ बचें, भाषा पर अपने काबू बनाए रखें। उपाय ये करें कि नाभि पर चंदन का इत्र लगाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफ़ेद। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो सर्व इच्छाओं की पूर्ति करेगा। देखिए ये खास दिन है, ये दिन है पौष महीने के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि का, और ऐसे में अनुराधा नक्षत्र है। ये नक्षत्र है चंद्रमा का कॉम्बिनेशन और सात बसात के अंदर शनि का नक्षत्र। ऐसे में भगवान श्री कृष्ण चंद्र के पूजन का विधान है। तो क्या करें आप, सर्व इच्छाओं की पूर्ति के लिए भगवान श्री कृष्ण चंद्र का पूजन करें और भगवान श्री कृष्ण चंद्र पर मीठे चावल का भोग लगाकर पीली गाय को खिला दीजिए। अगर पीली गाय ना मिले तो किसी भी गाय को खिला दीजिए। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए, ओम क्लीम कंदर्प कोटि लावण्याय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, सर्व इच्छाओं की निश्चित पूर्ति होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।